चांगुटोला थाना के अंतरकत ग्राम कुमजर के समीब बसे गाउं के जंगल कोईला भट्टी नाले में पत्थरों में दफन की गई एक महला के लाज बरामत की गई म्रतिका की सिनाक सुनीता पती दिलिप यादव 41 वश ग्राम मक्के थाना नैनपूर जिला मनला निवासी के नाम से की गई जिसकी गला घोड कर हत्या करने के बाद उसके लाज को नाले में पत्थर में दबा दिया गया था महला की लास 15 दिन पहले की बताई जारी जो काफी खराब हो चुकी थी प्रेम प्रसंग के चलते सुनीता यादव की हत्या उसी के प्रेमी ने की थी चांगोट्रेला पुलीसरेस मामले में इस महला के प्रेमी बल्ड़ी फीता 20 राम भावरे 45 वश ग्राम मक्य थाना नायनपुर निवासी को हिरासत मिले कर पुस्ता शुरू कर दी had प्राप्त जानकारी कनुसर मंडला जीले के ग्राम मक्के निवासी हमेला सुनीता यादव के दो बेटे हैं जो अपनी मां से अलग रहते हैं और सुनीता को उसका पती 12 वर्ष पहले ही छोड़ चुका सुनीता अकले रहती थी और उसी गाओं में भलड्राम भावरी भी अकला रहता था जिसे उसकी पत्नी भी छोड़ चुकी थी बताया गिया कि सुनीता और भलड्राम के बीच प्रेम प्रसंग चल रहा था और सुनीता बलडराम के उबर शादी करने का दवाव डाल रही थी तेज़ अगस से यह महिला सुनीता यादो अपने गाउं से लापता हो गए थी संब्ध में उसके परिवार वालों ने नैनपुर पुलिस थाने में रेपोर्ट दर्श की थी नैनपुर पुलिस गुम इनसान कायम कर इस महिला की काफी खोजबीन कर रहे थी खोजबीन के दोरान पता चला कि इस महिला का प्रेम सम्मद उसी के गाउँ के बलडराम के साथ चल रहा था तब नैनपूर पुलिस ने बलगराम से पुस्ताच की उसने घट्टा के संबंद में बताई कि उसकी ने उसकी हत्या कर दी है। कि जब सुनीता बलगराम यादव पर शादी करने का दमावाना रही थी तब बलगराम यादव ने सुनीता को अपने रास्तित से हटाने का प्लान बनाया। और वहाँ घट्ना के पहले चांगोटोला थाना के अंतरगत बसेकाओ का जंगल कोईला भट्टी नाले का पौँचा और घट्ना सल को देखने के बाद तेश सगस को बलगराम सुनीता को लेकर कोईला भट्टी का नाला पौँचा और वहाँ उसने सुनीता की गला घोटकर उसके लास पर बड़ा सा फत्तर रख दिया गया ल्एवी धिस पतर को काफी प्रयाश किया और तुल चांगुटवला पुलिस ने घटना सल अपने शेत्र का होने से या पूरा मामला अपने हाथ में लिया है और बल्डराम भावरे से ही राज़त में लेकर पुस्तासु रुकी है इस मामले की जांच परताल थानपरफारी करपाल शांटे काम और उपनी रिक्षक रंजीत रगुवनसी के द्वरा क्यु जारी है